नमस्ते, मैं चंद्रशेखर आप सभी को मैं अपने चैनल diligent academy में स्वागत करता हूं। कल हम लोग time & work के अंदर एक नया टॉपिक स्टार्ट किए थे मैन एंड वुमेन पे आधारित क्वेश्चन का। आज हम लोग का मैन एंड वुमेन पे आधारित क्वेश्चन का दूसरा क्लास है। आज के क्लास में हम लोग बहुत सारे बेहतरीन क्वेश्चन करने वाले हैं। चलिए हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको सबसे पहले लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन दिया कि 20 आदमी 6 दिन में 56 मीटर दीवार बना लेते हैं तो 35 आदमी 6 दिन में कितने मीटर दीवार बना लेंगे। देखिए हम यहाँ MDH formula का यूज करेंगे, यानी M1 व्यक्ति D1 दिन में W1 काम कर पा रहे हैं तो M2 व्यक्ति D2 दिन में W2 work कर पाएंगे। अब हमें यहाँ जो दिया हुआ है कि 20 आदमी कितने दिन में, 6 दिन में कितना काम कर पा रहे हैं, 56 मीटर दीवार बना पा रहे हैं। तो हमसे पूछ रहा है, हमसे क्या पूछ रहा है कि 35 आदमी 6 दिन में कितना मीटर दीवार बना पाएंगे। हमने मान लिया कि x metre दीवार बना पाएंगे। अब हम इसे 4 से काटेंगे, ये 14 बार में जाएगा। हम इसे 4 से काटेंगे, ये 5 बार में जाएगा। हम यहाँ से 6 से 6 काट सकते हैं। हम इसे 5 से काटेंगे, ये कितने बार में जाएगा, 7 बार में। यहां से हमारा जो x है, x किसके बराबर निकल के आ गया, x equal to 14 गुने 7, यानी हम 14 में 7 से गुना करेंगे, ये कितना हो जाएगा, 98 मीटर। कितना निकल के आ गया, 98 मीटर। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं। हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ था। क्वेश्चन में दिया हुआ था कि 20 आदमी 6 दिन में 56 मीटर दीवार बना लेते हैं तो 35 आदमी 6 दिन में कितने मीटर दीवार बना पाएंगे। तो हम यहाँ जो है यूज करेंगे MDH formula का, यानी M1 गुने D1 बटा W1, M2 गुने D2 बटा W2। अगर हमें दिया होता कि 20 आदमी 6 दिन 6 घंटा काम करके 56 मीटर दीवार बना पाते हैं तो हम यहाँ H भी ऐड करते, यानी हम यहाँ आवर भी ऐड करते। तो देखिए हमें सिंपल सा याद रखना है कि जो वर्क होगा, केवल जो हमारा वर्क होगा वो नीचे होगा, बाकी सबका सब ऊपर होगा। यानी हमारा दिन ऊपर होगा, आदमी का संख्या ऊपर होगा, हमारा अगर घंटा दिया हो तो घंटा ऊपर होगा, केवल जो है हमारा वर्क नीचे रहेगा, हमारा वर्क नीचे रहेगा। अब जो हमें दिया हुआ है कि 20 आदमी 6 दिन काम करके 56 मीटर दीवार बना पा रहे हैं, तो हमसे पूछा है कि 35 आदमी 6 दिन काम करके कितना मीटर दीवार बना पाएंगे। हमने मान लिया x, यहां से हम सॉल्व करेंगे, हमारा x का वैल्यू क्या निकल के आ गया, 14 गुने 7। हम 14 में 7 से गुना करेंगे, हमारा कितना हो गया, 98 मीटर। यानी 35 आदमी 6 दिन में 98 मीटर दीवार बना सकते हैं। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन दिया है कि 15 आदमी 20 मीटर लंबी खाई को 8 घंटा प्रतिदिन काम करके 18 दिन में खोदते हैं, तो 39 मीटर लंबी खाई को 9 घंटा प्रतिदिन काम करके 6 दिन में कितने आदमी खोद सकते हैं। देखिए हमें जो दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है M1 D1 into H1, ये W1 work कर रहे हैं, और दूसरा हमें दिया हुआ है M2 D2 into H2, ये जो है W2 work कर रहे हैं। हमेशा जो है मैन, डे और आवर ऊपर रहेगा, हमेशा नीचे क्या रहेगा, हमेशा नीचे वर्क रहेगा केवल। अब देखिए हमें यहाँ दिया हुआ है कि 15 आदमी जो है 8 घंटा प्रतिदिन काम करके 18 दिन में 8 घंटा प्रतिदिन काम करके 20 मीटर लंबी जो है खाई खोद पाते हैं। तो हमसे पूछ रहा है कि कितना आदमी, यानी M2 गुने जो हमारा दिन दिया हुआ है यहाँ 6 दिन में 9 घंटा काम करके कितना मीटर, 39 मीटर लंबाई का खाई कितने आदमी खोद पाएंगे। देखिए हमें यहाँ क्या निकालना है, हमें M2 का वैल्यू निकालना है। अब हम इसे काटेंगे, हम 9 से काट सकते हैं दो बार में, 9 से काटेंगे दो बार में, हम इसे 4 से काटेंगे, ये 4 से 5 बार में जाएगा, ये 4 से 2 बार में जाएगा। हम इसे 5 से काटेंगे, ये 3 बार में जाएगा। यानी हमारा यहां से निकल के आ गया, ये हो गया 3 दूनी 6 गुने 2 इक्वल टू ये कितना हो गया M2 गुने 6 बटा 39। हम यहाँ से 6 से 6 काट सकते हैं। अब यहाँ हमारा M2 जो है क्या निकल के आ गया 2 गुने 39। हम 39 में 2 से गुना करेंगे, ये हमारा कितना हो जाएगा, ये हमारा जो हो जाएगा 78। हमारा कितना निकल के आ गया 78, यानी 78 आदमी 39 मीटर लंबी खाई को 9 घंटा प्रतिदिन काम करके 6 दिन में खोद सकते हैं। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं। हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि 15 आदमी 20 मीटर लंबी खाई को 8 घंटा प्रतिदिन काम करके 18 दिन में खोदते हैं, तो 39 मीटर लंबी खाई को 9 घंटा प्रतिदिन काम करके 6 दिन में कितने आदमी खोद सकते हैं। हमें जो है यहाँ क्या निकालना है, हमें मैन की संख्या निकालना है। अब देखिए यहाँ जो हमारा फार्मूला यूज होगा m1 गुने d1 गुने h1 बटा w1 equal to m2 गुने d2 गुने h2 बटा w2। अब देखिए हमें यहाँ m1 की वैल्यू कितना दिया हुआ है 15, और यहाँ D1 कितना दिया हुआ है 18 दिन, और H1 क्या दिया हुआ है 8 घंटा प्रतिदिन। और हमारा जो वर्क हो रहा है वो कितना हो रहा है 20 मीटर। और हमसे पूछ रहा है कि कितना व्यक्ति, यानी M2 का हमें वैल्यू निकालना है, 6 दिन काम करके और 9 घंटा प्रतिदिन कितना काम कर पा रहे हैं, 39 मीटर लंबी खाई खोद पा रहे हैं। हमें यहाँ M2 निकालना था, हम इसे सॉल्व किए, हमारा M2 का वैल्यू कितना निकल के आया कि M2 यानी आदमी का जो संख्या होगा 78 आदमी 6 दिन में 9 घंटा प्रतिदिन काम करके 39 मीटर लंबी खाई खोद सकते हैं। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, 78 आदमी। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन दिया कि 20 औरत किसी काम को 15 दिन में करती है, जबकि 16 आदमी उसी काम को 15 दिन में करते हैं, तो एक आदमी और एक औरत की कार्य क्षमता का अनुपात कितना होगा। हमें क्या निकालना है, वर्क एफिशिएंसी निकालना है। देखिए हमें क्वेश्चन में जो दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि 20 औरत किसी काम को 15 दिन में करती है, यानी 20 औरत मिलके 15 दिन अगर काम की होगी, यानी टोटल वर्क यूनिट यहां जितना हुआ होगा उतना ही वर्क यूनिट 16 आदमी मिलके कितने दिन में कर रहे हैं, 15 दिन में कर रहे हैं। देखिए यहां से हमारा 15 से 15 कट जाएगा, हम इसे 4 से काटेंगे, ये 4 बार में जाएगा, ये 5 बार में, यानी हमारा निकल के आ गया 5W equal to 4M। यहां से हमारा W बटा M क्या हो गया, 4/5। अब हमसे पूछ रहा था कि एक आदमी और एक औरत की कार्य क्षमता का रेशियो, यानी हमसे पूछ रहा था मैन और वोमेन के इफिशियंसी का रेशियो पूछ रहा था, हमसे मैन और वोमेन के इफिशियंसी का रेशियो पूछ रहा था। तो मैन का इफिशियंसी कितना है 5 यूनिट और वोमेन का इफिशियंसी कितना है 4 यूनिट, यानी हमारा रेशियो कितना निकल के आ गया, मैन और वोमेन के कार्य क्षमता का जो रेशियो हमारा निकल के आ गया 5:4 निकल के आ गया। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं, हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ था। हमें क्वेश्चन में दिया हुआ था कि 20 औरत किसी काम को 15 दिन में करती है, जबकि 16 आदमी उसी काम को 15 दिन में करते हैं, तो एक आदमी और एक औरत की कार्य क्षमता का अनुपात कितना होगा। हमें जो है वर्क एफिशिएंसी निकालना था। तो देखिए हमें क्वेश्चन में दिया कि 20 औरत किसी काम को 15 दिन में करती है, यानी 15 दिन तक 20 औरत जो काम कर रही होगी जितना वर्क यूनिट, उतना ही वर्क यूनिट 16 आदमी 15 दिन में कर रहे हैं। यहां से हम सॉल्व करेंगे, हमारा क्या निकल के आ गया, W बटा M किसके बराबर निकल के आ गया, 4/5 के बराबर। अब हमें जो निकालना था कि एक आदमी और एक औरत की वर्क इफिशियंसी, यानी एक आदमी का जो वर्क इफिशियंसी अगर 5 यूनिट है तो एक महिला की वर्क इफिशियंसी कितना है 4 यूनिट, यानी मैन और वोमेन का हमारा जो वर्क इफिशियंसी निकल के आ गया 5:4 निकल के आ गया। हमारा आंसर क्या होगा 5:4। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन दिया कि 25 आदमी किसी काम को 10 दिन में कर सकते हैं, 20 लड़के इस काम को 50 दिन में कर सकते हैं, 5 आदमी काम प्रारंभ करते हैं, 10 दिन बाद कुछ लड़के जुड़ जाते हैं और शेष काम 20 दिन में पूरा हो जाता है, तो कितने लड़के जुड़े थे। हमें क्या निकालना है, लड़कों की संख्या निकालना है। देखिए हम यहाँ कुछ वर्क यूनिट मान लेते हैं। हम वर्क यूनिट को क्या मानेंगे, जो है 25 आदमी 10 दिन में काम को पूरा कर रहे हैं और 20 लड़के 50 दिन में पूरा कर रहे हैं, यानी हम 10 और 50 का एलसीएम लेंगे, जो हमारा एलसीएम निकल के आएगा हम उसे वर्क यूनिट मान लेंगे। 10 और 50 का एलसीएम कितना हो जाएगा, 50, यानी हम टोटल वर्क को मान लेंगे कि हमारा जो टोटल वर्क है वो 50 यूनिट है। टोटल वर्क कितना है, 50 यूनिट। अगर 50 यूनिट काम को आदमी कर रहे हैं तो कितना समय ले रहा है, 10 दिन, और लड़के कर रहे हैं तो 50 दिन का समय लग रहा है। और यहाँ आदमी का संख्या कितना है, 25 आदमी है, और यहाँ लड़के कितने हैं, 20 लड़के हैं। देखिए 25 आदमी 10 दिन में 50 यूनिट काम कर पा रहे हैं और 20 लड़के 50 दिन में 50 यूनिट काम कर पा रहे हैं। अब देखिए 10 दिन में अगर 50 यूनिट काम हो पा रहा है तो एक दिन में कितना हो रहा होगा, एक दिन में 5 यूनिट। यानी यहां से हमारा निकल के आ गया, इफिशियंसी निकल के आ गया कि 25 आदमी एक दिन में 5 यूनिट काम कर पा रहे होंगे। अब देखिए हमारा लड़का का जो दिया हुआ है कि 20 लड़का 50 दिन में 50 यूनिट काम कर पा रहा है, यानी 50 दिन में 50 यूनिट काम कर पा रहा है तो एक दिन में कितना कर रहा होगा, 1 यूनिट। यानी हमारा ये निकल के आ गया कि 20 लड़के एक दिन में कितना काम कर पाएंगे, 1 यूनिट काम कर पाएंगे। अब हमें क्वेश्चन में जो दिया हुआ है कि 5 आदमी काम प्रारंभ करते हैं और 10 दिन बाद कुछ लड़के जुड़ जाते हैं और शेष काम 20 दिन में पूरा हो जाता है, तो कितने लड़के जुड़े, हमें लड़कों की संख्या निकालना है। तो देखिए 25 आदमी एक दिन में 5 यूनिट काम कर पा रहे हैं, 25 आदमी जो है, 25 आदमी एक दिन में कितना काम कर पा रहा है, 5 यूनिट। तो 5 आदमी एक दिन में कितना करेगा, 5 आदमी एक दिन में कितना करेगा, 1 यूनिट काम। 5 आदमी एक दिन में कितना करेगा, 1 यूनिट काम। अब हमें क्वेश्चन में जो दिया हुआ है कि 5 आदमी काम प्रारंभ करते हैं और 10 दिन तक काम करते हैं, 10 दिन तक हुआ काम और 10 दिन बाद कुछ लड़के जुड़ जाते हैं और शेष काम 20 दिन में पूरा हो जा रहा है, शेष काम जो है 20 दिन में पूरा हो जा रहा है। तो देखिए स्टार्टिंग से कितने आदमी काम कर रहे हैं, स्टार्टिंग से जो है 5 आदमी काम कर रहे हैं, स्टार्टिंग से 5 आदमी काम कर रहे हैं और 5 आदमी जो है अंतिम तक काम किया होगा, यानी 5 आदमी पूरे के पूरे 30 दिन काम किया होगा, 5 आदमी पूरे के पूरे 30 दिन काम किया होगा।
अब देखिए 5 आदमी एक दिन में कितना काम कर पा रहे हैं, 1 यूनिट, तो 30 दिन में कितना काम हो जाएगा, हम यहां से 1 से गुणा करेंगे यानी 30 यूनिट काम हो जाएगा। और हमारा टोटल काम कितना है, टोटल काम जो है 50 यूनिट है। अब देखिए 30 यूनिट काम पूरा हो गया, हमारा शेष काम कितना बच गया, हमारा जो शेष काम बच गया, शेष काम कितना बच गया, हम इस 50 में से 30 को माइनस करेंगे, 50 माइनस का 30, ये कितना हो जाएगा, 20 यूनिट काम बच गया। हमारा शेष काम कितना बच गया, 20 यूनिट। अब देखिए इस 20 यूनिट काम को कौन कर रहा होगा, इस 20 यूनिट काम को लड़के कर रहे होंगे 20 दिन में। अब हमें जो क्वेश्चन में दिया हुआ है कि 20 लड़के एक दिन में कितना काम कर पा रहे हैं, 1 यूनिट। और जो हमारा शेष काम है 20 यूनिट काम है और 20 दिन में ही 20 दिन लड़के कर रहे हैं, यानी यहां से हमारा क्या पता चला, यहां से पता चला कि 20 लड़के 20 दिन में कितना काम कर पा रहे हैं, 20 यूनिट। 20 लड़के 20 दिन में कितना काम कर पाएंगे, 20 काम कर पाएंगे, 20 यूनिट काम कर पाएंगे। तो जुड़े हुए लड़कों की संख्या हमारा क्या निकल के आ गया, जुड़े हुए लड़कों की जो संख्या निकल के आ गया 20 लड़के। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, हमारा जो आंसर है वो निकल के आ गया 20 लड़के। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं। हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ था कि 25 आदमी किसी काम को 10 दिन में कर सकते हैं, 20 लड़के इस काम को 50 दिन में कर सकते हैं, 5 आदमी काम प्रारंभ करते हैं, 10 दिन बाद कुछ लड़के जुड़ जाते हैं और शेष काम 20 दिन में पूरा हो जाता है, तो कितने लड़के जुड़े थे, हमें लड़कों की संख्या निकालना है। तो देखिए हमें जो क्वेश्चन में दिया कि 25 आदमी 10 दिन में कर रहे हैं और 20 लड़के 50 दिन में कर रहे हैं, तो हम यहाँ कुछ वर्क यूनिट मान लेते हैं। वर्क यूनिट मानने के लिए जो हमारा समय दिया हो कि 10 दिन और 50 दिन, हम इसका एलसीएम ले लेते हैं। 10 और 50 का एलसीएम कितना हो जाएगा, 50, यानी हम टोटल वर्क को मान लेंगे कि हमारा जो टोटल वर्क है वो 50 यूनिट है। इस 50 यूनिट काम को जो 25 आदमी 10 दिन में कर पा रहे हैं और 20 लड़के 50 दिन में कर रहे हैं, अगर 25 आदमी 10 दिन में 50 यूनिट काम कर पा रहे हैं तो एक दिन में कितना कर रहे होंगे, 5 यूनिट। यानी यहां से हमारा निकल के आ गया कि 25 आदमी एक दिन में 5 यूनिट काम कर पा रहे हैं। और देखिए 20 लड़के 50 दिन में 50 यूनिट काम कर रहे हैं तो एक दिन में कितना कर पा रहे हैं, 1 यूनिट, यानी 20 लड़के एक दिन में 1 यूनिट काम कर पा रहे हैं। यहां से हमारा 25 आदमी का भी इफिशियंसी निकल के आ गया और 20 लड़के का भी इफिशियंसी निकल के आ गया। अब हमें क्वेश्चन में दिया हुआ था कि 5 आदमी काम प्रारंभ करते हैं, 5 आदमी काम प्रारंभ करते हैं। देखिए 25 आदमी एक दिन में 5 यूनिट काम कर पा रहे हैं तो 5 आदमी एक दिन में कितना कर पाएगा, 1 यूनिट। अब देखिए 5 आदमी काम प्रारंभ करते हैं और 10 दिन बाद कुछ लड़के जुड़ जाते हैं और जो शेष काम है 10 दिन तक कौन काम किया, केवल 5 आदमी, और 10 दिन बाद कुछ लड़के जुड़ गए और जो हमारा शेष काम है 20 दिन में पूरा हो गया, यानी टोटल जो काम है 30 दिन में पूरा हो रहा है। तो देखिए 5 आदमी शुरू से अंतिम तक काम किए होंगे, यानी 5 आदमी पूरे के पूरे 30 दिन काम किया होगा।
अब देखिए 5 आदमी एक दिन में 1 यूनिट काम कर पा रहा है तो 30 दिन में कितना काम होगा, 30 यूनिट। अब हमारा जो टोटल काम है 50 यूनिट था, उसमें से 30 यूनिट काम हो गया, शेष काम कितना बच गया, 20 यूनिट काम बच गया। अब देखिए 20 यूनिट काम लड़के जो है 20 दिन में कर रहे हैं, 20 यूनिट काम 20 दिन में लड़के पूरा कर रहे हैं। अब देखिए हमें जो क्वेश्चन में यहाँ निकल के आया था कि इफिशियंसी कि 20 बॉय जो है एक दिन में कितना काम कर पा रहे हैं, 1 यूनिट, और हमारा काम कितना है, काम जो है 20 यूनिट काम है, 20 दिन में हो रहा है। यानी यहां से हमारा क्या निकल के आ गया कि 20 लड़के 20 दिन में शेष काम कर रहे होंगे। हमारा लड़का का संख्या क्या निकल के आ गया कि 10 दिन बाद 20 लड़के जुड़े होंगे। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन दिया है कि एक मिस्त्री एक दीवार को 10 घंटा में बना सकता है जबकि दूसरा मिस्त्री 9 घंटा में बना सकता है। जब दोनों मिस्त्री साथ काम करते हैं तो पता चलता है कि प्रति घंटा 10 ईंट कम लगाते हैं और दोनों मिलके दीवार को 5 घंटा में बना देते हैं, तो दीवार में ईंट की संख्या कितनी है। हमें ईंट की संख्या निकालना है। देखिए ईंट की संख्या निकालने के लिए हम सबसे पहले ईंट की कुछ संख्या मानेंगे। हम ईंट की संख्या क्या मान सकते हैं, जो हमारा समय दिया हुआ है कि एक मिस्त्री 10 घंटा में कर सकता है, दूसरा मिस्त्री 9 घंटा में कर सकता है, और दोनों अगर मिलके करें तो कितना घंटा में हो रहा है, 5 घंटा में। यानी हम इस 10, 9 और 5 का एलसीएम लेंगे। 10, 9 और 5 का हम एलसीएम क्या ले सकते हैं, 10, 9 और 5 का एलसीएम ले सकते हैं 90। यानी हम टोटल जो है ये मान लेंगे कि दीवार में कितना है, 90 ईंट है। हम टोटल मान लेंगे कि दीवार में कितना ईंट है, 90 ईंट है। जब एक मिस्त्री लगा रहा है, यानी पहला मिस्त्री ए जब लगा रहा है तो कितना समय लग रहा है, 10 घंटा का समय लग रहा है। और जब दूसरा मिस्त्री यानी हमने मान लिया बी जब लगा रहा है दीवार में ईंट तो कितना समय लग रहा है, 9 घंटा का। और दोनों जब मिल के लगा रहे हैं, यानी ए प्लस बी अगर मिल के लगा रहे हैं तो कितना लग रहा है, 5 घंटा का समय लग रहा है। अब देखिए ए जो है 10 घंटा में अगर 90 ईंट लगा रहा है तो 1 घंटा में कितना ईंट लगा रहा होगा, 9 ईंट लगा रहा होगा। और बी जो है 9 घंटा में अगर 90 ईंट लगा रहा है तो 1 घंटा में कितना लगा रहा होगा, 10 ईंट लगा रहा होगा। और देखिए जब दोनों मिल जा रहे हैं तो 5 घंटा में 90 ईंट लगा रहे हैं, यानी 1 घंटा में कितना लग रहा होगा, 18 ईंट। 1 घंटा में कितना ईंट लग रहा होगा, 18 ईंट। अब हमें क्वेश्चन में जो दिया हुआ था कि अगर दोनों मिलके साथ में काम करते हैं तो पर घंटा जो है 10 ईंट कम लगता है, लेकिन यहां अगर दोनों मिलके कर रहे हैं, अगर ए अकेले लगा रहा है तो 9 ईंट लगा रहा है, बी अकेले लगा रहा है तो 10 ईंट लगा रहा है, और दोनों जब मिलके कर रहे हैं तो 1 घंटा में कितना ईंट लग रहा है, 18 ईंट। यानी यहाँ कितना कम लगा रहे हैं, यहाँ जो है हम इसे ऐड करेंगे 9 और 10 को कितना हो गया, 19। 19 ईंट लगना चाहिए, लेकिन लगा कितना रहा है, 18 ईंट, यानी पर घंटा एक ईंट कम लगा रहे हैं।
अगर 90 ईंट मान के रखे हैं तो पर घंटा एक ईंट कम लग रहा है, लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया कि पर घंटा 10 ईंट कम लग रहा है, यानी इस एक का जो वैल्यू है वो क्या निकल के आ गया, 10 ईंट। हमें क्या निकालना था, टोटल ईंट का संख्या, यानी 90 ईंट का जो संख्या हो जाएगा हमारा क्या हो जाएगा, एक यूनिट अगर 10 ईंट के बराबर है तो 90 यूनिट किसके बराबर हो जाएगा, 900 ईंट। यानी उस दीवार में टोटल जो ईंट का संख्या होगा वो कितना होगा, 900 होगा। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं। हमें क्वेश्चन में क्या दिया था, हमें क्वेश्चन में दिया था कि एक मिस्त्री एक दीवार को 10 घंटा में बना सकता है जबकि दूसरा मिस्त्री 9 घंटा में बना सकता है। जब दोनों मिस्त्री साथ काम करते हैं तो पता चलता है कि प्रति घंटा 10 ईंट कम लगाते हैं और दोनों मिलकर दीवार को 5 घंटा में बना देते हैं, तो दीवार में ईंट की संख्या कितनी है। हमें ईंट की संख्या निकालना था, तो हम सबसे पहले ईंट का कुछ संख्या मानेंगे। ईंट का संख्या मानने के लिए हम क्या करेंगे, जो हमारा समय दिया हुआ है हम उस समय का एलसीएम निकालेंगे, यानी 10, 9 और हम 5 का एलसीएम लेंगे। 10, 9 और 5 का एलसीएम कितना हो गया, 90। यानी हम ये मान लेंगे कि उस दीवार में जो है 90 ईंट है, टोटल ईंट कितना है, 90 ईंट है। अगर 90 ईंट है तो पहला मिस्त्री यानी हमने मान लिया कि ए जो है 10 घंटा में लगा रहा है और दूसरा मिस्त्री यानी बी जो है 9 घंटा में लगा रहा है, और दोनों मिलके यानी ए प्लस बी अगर कर रहे हैं तो 5 घंटा में लग रहा है। तो देखिए ए जो है अगर 10 घंटा में 90 ईंट लगा रहा है तो 1 घंटा में कितना लगा रहा होगा, 9 ईंट। बी जो है 9 घंटा में अगर 90 ईंट लगा रहा है तो 1 घंटा में कितना लगा रहा होगा, 10 ईंट। और दोनों जब मिलके कर रहे हैं तो 5 घंटा में कितना ईंट लग रहा है, 90 ईंट, तो 1 घंटा में कितना लगेगा, 18 ईंट। यानी दोनों मिलके कर रहे हैं तो 18 ईंट लग रहा है। और ए अकेले 9 लगा रहा है, बी अकेले 10 लगा रहा है। अगर दोनों मिलके करते तो कितना ईंट लगना चाहिए, 19 ईंट लगना चाहिए, लेकिन लग कितना रहा है, 18 ईंट। लग कितना रहा है, 18 ईंट। यानी यहाँ कितना कम लग रहा है, एक ईंट कम लग रहा है। लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि 10 ईंट कम लग रहा है, यानी इस एक यूनिट का वैल्यू हमारा क्या है, 10 ईंट। तो हमें जो निकालना था टोटल ईंट का संख्या, हमने यहाँ टोटल ईंट का संख्या क्या मान के रखा है, 90 ईंट। यानी 90 यूनिट किसके बराबर निकल के आ गया, 900 ईंट के बराबर। यानी हमारा आंसर क्या होगा कि उस दीवार में टोटल जो ईंट की संख्या होगा वो कितना होगा, 900 होगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए बाय बाय।